ये तुनिया भी एक तराजू की तरह होती है और इसके भी दो पलड़े होते हैं एक पलड़ा होता है अमीरी का और एक पलड़ा होता है करीबी का पर जानते हो कमाल की बात क्या है कमाल की बात ये है कि यहाँ पर भारी होना नुकसान की बात है और हलका होना फाइदे की क्योंकि यहाँ करीबी का पलड़ा भारी होता जा रहा है इसमें करीबों की तादा चोचादा होती जा रही है और इसलिए ये नीचे और नीचे और नीचे होता जा रहा है वहीं दूसरी और अमीरी के पलड़े में बहुत कम लोग है और इसी लिए वो उपर और उपर और उपर होता जा रहा है तुम कौन से पलड़े में हो ये तुम जादा जानते हो मगर मेरा एक मश्वरा है मेरे दोस्त तुमने ये सुना तो कई बार होगा मगर आज इसे समझने की कोशिश करना अगर वाकई तुम्हें समीन पर रेंगते हुए मरने की पजाए खुले आसमान में उड़कर जीने की तमन्ना है तो जतना जल्दी हो सके इस गरीबी के बलड़े से उस अमीरी के बलड़े में छलांग मार तो वरना उमर के साथ साथ ये फासला भी बढ़ जाएगा जो दूरी जादा हो गई फिर तुम से नहीं हो पाएगा और अगर छलांग नहीं मार पाएगा न तो दोश खुद के सिवा किसी को मत देना क्यूंकि करीब पैदा होना तुमारे हाथ में ना सही मगर करीब रहना या ना रहना ये तुमारे हाथ में सरूर है ये हमेशा याद रखना कि करीब का ना कोई दोस्त होता है ना कोई रिष्टेदार होता है करीब का तो सर्फ कोई मददकार होता है ये हमेशा ये हमेशा ये तुमारे होता है